नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs YouTube channel. दोस्तों, इस चैनल पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन किया जाता है, तो आप लोग इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। तो दोस्तों, आज हम पेपर जो लेकर आए हैं वो है cochin shipyard लिमिटेड के द्वारा एग्ज़ाम करवाया गया था एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग mechanical का, कब? तो 12 दिसंबर 2021 का। तो इसमें General Awareness के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे सभी डिस्कस करेंगे, बस आपको ध्यान से देखना है। और आपके पास कोई भी question paper होता है तो आप gkaffairs25@gmail.com पे भेज सकते हैं और इसका pdf आपको हमारे telegram चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो ज्वाइन कर लीजिए उसको। तो देखिए, इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। यहाँ पर देखिए आंसर यहाँ पर मैंने मार्क कर दिया है ताकि आप pdf डाउनलोड करें तो आंसर के साथ आप लोग को मिल जाए। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि agreement adopted by 196 countries at the UNFCCC Conference of the Parties 21 on the 12 December 2015 and entered into the force on the 4 November 2016, which intended to reduce and mitigate greenhouse gas emission is known as। तो देखिए, इसको ये फेमस है पेरिस एग्रीमेंट के नाम से जानते हैं। तो सबसे पहले आपको बताता हूँ कि UNFCCC है क्या। तो दोस्तों, इसको बोलते हैं United Nation Framework Convention on Climate Change. क्या है? तो इसका फुल फॉर्म कई बार पूछा जा चुका है, United Nation Framework Convention on Climate Change, जिसको 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे से ये आपको फोर्स में आया UNFCCC। और उन्नीस सौ पंचानवे से, ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ पंचानवे से जो कॉप, जो आप सुन रहे होंगे कि कॉप अभी सत्ताईसवां चल रहा था इजिप्ट में, तो ध्यान रखिएगा कॉप सत्ताईस, तो कॉप के वन की जो शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ पंचानवे से हुई थी जर्मनी बर्लिन से, यानी कि कॉप वन पूछा जाए कहाँ से शुरू हुआ तो बर्लिन जर्मनी से शुरू हुआ, जो कि कॉप 26 ग्लासगो यूके में हुआ, कॉप 27 इजिप्ट में और कॉप 28 यूएई में होने वाला है। तो इसको ध्यान रखिएगा। तो उन्नीस सौ चौरानवे ये आपको इफेक्ट में आया UNFCCC, जो कि ध्यान रखना है कि ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को कम करने के लिए। तो वही जो कॉप 2015 हुआ, कॉप 2015 कहाँ पर हुआ तो पेरिस में, जिसको कॉप 21 के नाम से जानते हैं। तो ये पेरिस एग्रीमेंट है, इसको लोग ध्यान रखना है। अब देखिए क्वेश्चन है, पूछा गया था कि वायरलेस फिडेलिटी जो है, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि वाईफाई का फुल फॉर्म क्या है। तो वायरलेस फिडेलिटी है, करेक्ट आंसर यहाँ पर सी सही होगा। Wireless fidelity is the full form of WiFi. आप लोग वाईफाई कनेक्ट करते होंगे लेकिन शायद पता हो या ना हो, लेकिन आपको अब से ध्यान रखना है कि wireless fidelity is the full form of WiFi. उसका देखिए क्वेश्चन है कि which among the following is not a government scheme launched या इम्प्लीमेंटेड इन इंडिया। तो देखिए मिशन कर्मयोगी तो बिल्कुल लॉन्च किया गया है, उसके सहकार मित्र स्कीम भी लॉन्च किया गया है, ध्रुव पीएम इनोवेटिव लर्निंग प्रोग्राम ये भी शुरू किया गया है, लेकिन प्रधानमंत्री जन वंदना प्रतिभा योजना जो है शुरू नहीं किया गया। तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी। तो डी जो स्कीम है वो गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च या इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान रख लेना है। जो कि मिशन कर्मयोगी सहकार मित्र योजना, ध्रुव प्रधानमंत्री इनोवेटिव लर्निंग प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। अब देखिए क्वेश्चन है कि headquarter of atomic international atomic energy agency, जिसको शॉर्ट में आई ए ई ए बोला जाता है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, इसका जो है हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो ऑस्ट्रिया वियना में स्थित है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर डी सही होगा, वियना ऑस्ट्रिया में लोकेटेड है इसका हेडक्वार्टर। अब देखिए आई ए ई ए के लोगो इस तरह से देख सकते हैं, जिसका फॉर्मेशन 29 जुलाई 1957 को किया गया। कब किया गया? 1957 को। ध्यान रखना है अपना डीआरडीओ से एक साल पहले। डीआरडीओ का स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को, उससे एक साल पहले आई ए ई ए को स्थापना किया गया और इसका हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रिया में है। 175 मेंबर अभी है, जबकि डायरेक्टर जनरल इसके हैं राफेल ग्रॉसी। तो अगर करंट में पूछा जाए कि आई ए ई के जो डायरेक्टर जनरल कौन है, तो राफेल ग्रॉसी इसके डायरेक्टर जनरल है अभी वर्तमान। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि who the first sports person to have won the highest civilian award in India. तो सबसे पहले दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड भारत में कौन सा अवार्ड है। तो देखिए सबसे जो हाईएस्ट है वो है आपको भारत रत्न। तो भारत रत्न ध्यान रखना है, और दूसरे नंबर पे पद्म विभूषण, तीसरे पे पद्म भूषण और चौथे पे पद्मश्री। तो इसको क्रम से ध्यान रखना है, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। तो यहाँ पर देखिए highest civilian award Bharat Ratna, यानी कि कुल मिलाकर क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले खिलाड़ी कौन है। तो पहले खिलाड़ी हैं सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर को 2014 में 2014 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। 2013 में जब इन्होंने टेस्ट से रिटायरमेंट लिया, यानी कि ओवरऑल रिटायरमेंट लिया, तो 2014 में C N R Rao, C N R Rao के साथ इनको 2014 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। अब देखिए भारत रत्न उन्नीस सौ चौवन से प्रदान किया गया, तो उन्नीस सौ चौवन में तीन लोगों को दिया गया, तो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, सी वी रमन और सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ध्यान रखना है चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, सी वी रमन और सर्वपल्ली राधाकृष्णन को, यानी कि पहले ये तीन व्यक्ति हैं जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो इसका करेक्ट आंसर है सचिन तेंदुलकर। तो जो कि क्रिकेट के गॉड कहलाते हैं, तो इनको जो है खेल के पहले भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों पांच क्वेश्चन ही पूछे गए थे, पांच क्वेश्चन मैंने डिस्कस किए हैं। तो बस आप लोगों इसी तरह से सहयोग करते रहिए, चैनल को विजिट करते रहिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर भी कर दीजिए। सो थैंक यू, इस वीडियो में इतना ही।